यात्री हूँ मैं जग में प्रभु जी, यात्री हूँ मैं जग में प्रभु जी। चलता हूँ मार्ग में तेरे, चलता हूँ मार्ग में तेरे, वो निशा तू है यीशु जी, वो निशा तू है यीशु जी, बंदरगाह तू मेरा हाँ बंदरगाह तू मेरा यात्री हूँ मैं जग में प्रभु जी, यात्री हूँ मैं जग में प्रभु।
आज का मेरा जो शीर्षक है, जैसे कि आप देख रहे हैं, मसीही मुसाफिर या मसीही यात्री। अब इसमें दो शब्द हैं, मसीही और यात्री या मुसाफिर। मुसाफिर वो है जो एक जगह से दूसरी जगह पर जाता है, उसके पास कोई ऐसा एक स्थायी स्थान नहीं होता है जहाँ पर वो ठहर सके हमेशा के लिए। वो चलता रहता है, चलता रहता है। आपने भी ज़रूर जब यात्रा किया होगा रेलवे से या बस से, तो ज़रूर एक के बाद एक जगह, एक शहर दूसरा शहर आता है और फिर फाइनली आपका वो डेस्टिनेशन, आपका जो लक्ष्य है जहाँ पर आप जाना मांगते हैं, वो स्थान आ जाता है। तो यात्री जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है और इन दोनों के बीच में जो टाइम है वो दो घंटा भी हो सकता है, दो दिन भी हो सकता है, और अगर पानी के जहाज से कहीं बाहर जा रहे हैं तो एक महीना भी लग सकता है, है कि नहीं? सो, आज मैं इसी के बारे में आपके सामने बात रखने की कोशिश करूँगा कि बाइबल के अनुसार हम भी एक यात्री हैं। हम सब मनुष्य जाति जो हैं एक यात्री हैं, एक मुसाफिर हैं। हमारा ये ठिकाना नहीं है। हमारा देश जो भारत देश है, ये हमारा एक ठिकाना है जहाँ पर शायद हमने जन्म लिया और यहीं से हम आगे बढ़ते हैं। और हमारी जो यात्रा शुरू होती है, कब शुरू होती है? जी आपने बिल्कुल ठीक कहा, हमारी यात्रा शुरू होती है जन्म से। जब हमारा जन्म होता है हमारे परिवार में, और फिर हम आगे बढ़ते जाते हैं, धीरे धीरे हम शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से बढ़ते चले जाते हैं और स्कूल, कॉलेजेस वगैरह, विवाह, शादी, परिवार इस प्रकार से चलता है।
और फिर एक समय आता है जब हम बूढ़े हो जाते हैं और उसके बाद मौत, ये तो हम सब जानते हैं। तो देखिए, शुरुआत जो है वो बर्थ से है, जन्म से है, और उसके बाद जो अंतिम जो पड़ाव है मृत्यु के बाद, वो इस बात पर डिपेंड करता है भाई कि हम कहाँ जा रहे हैं, हमारा डेस्टिनेशन या हमारा लक्ष्य क्या है। इसी बात को सोचते हुए हम भजन संहिता में पढ़ते हैं, भजन संहिता 119 और उसका 19 पद, जो मैं आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूँगा। मैं तो पृथ्वी पर परदेशी हूँ, अपनी आज्ञाओं को मुझसे छिपाए ना रख। यहाँ पर साफ रीति से कहता है लिखने वाला कि मैं तो परदेशी हूँ, मेरा देश ये देश नहीं जहाँ मैं रहता हूँ या रहती हूँ, ये तो यहाँ एक ठिकाना है हमारे शारीरिक जीवन के लिए, लेकिन जो अनंत जीवन है या अनंत काल का जो समय हम बिताएँगे वो कहीं और है। तो हम तो एक यात्रा, यात्री के समान, मुसाफिर के समान जन्म से आगे बढ़ते चले जाते हैं। अच्छा, और हम कुछ पदों को देखेंगे जिससे ये सिद्ध हो जाता है कि हम एक प्रकार से यात्री हैं। मैं आपके लिए और भी पदों को पढ़ूँगा। पहला इतिहास, उसका 29 अध्याय और 15वां पद। तेरी दृष्टि में हम तो अपने सब पुरखाओं के समान पराए और परदेशी हैं। ये देखिए, पराए और परदेशी हैं। पृथ्वी पर हमारे दिन छाया किनारे बीते जाते हैं और हमारा कुछ ठिकाना नहीं। बिल्कुल साफ कहा, और हमारा ठिकाना बिल्कुल नहीं है कि हम यहाँ हैं एक दिन, परसों वहाँ होंगे, तरसों वहाँ होंगे। क्या ठिकाना है? हम अपना घर बनाते हैं, विवाह करते हैं और सब कुछ यहीं छोड़कर चले जाते हैं। जब मौत आती है ना, तो हम सब कुछ यहीं छोड़कर चले जाते हैं। तो इसी के साथ साथ मैं एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा, इब्रानियों की पत्री उसका ग्यारहवां अध्याय तेरह पद। ये सब विश्वास ही के दशा में मरे और उन्होंने प्रतिज्ञा की हुई वस्तुएँ नहीं पाई, पर उन्हें दूर से देखकर आनंदित हुए और मान लिया कि हम पृथ्वी पर परदेशी और बाहरी हैं। जो ऐसी ऐसी बातें कहते हैं वे प्रकट करते हैं कि स्वदेश की खोज में हम लगे रहते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं मेरे मित्रों कि हम जो मानव जाति हैं एक यात्री के समान है। और आत्मिक रीति से हम देखते हैं कि हमारा यहाँ पर पड़ाव नहीं है, हमारा दूसरा पड़ाव है वो है स्वर्ग। लेकिन उसके लिए भी कुछ बातें ध्यान में रखने की बहुत ज़रूरत है। जो मसीही यात्री है या मुसाफिर है, उसका जो लक्ष्य होता है वो स्वर्ग होता है, जहाँ हमारा प्रभु परमेश्वर रहते हैं, है ना। लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए ये भी ध्यान में रखना है आपको और मुझको कि हमारा जीवन क्या है, पापी जीवन है। और प्रभु परमेश्वर कौन है? पवित्र परमेश्वर है। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। आप जैसे देखिए इस पिक्चर में जो आपके ड्राइंग में है या यहाँ पर जो आपके पास जो पिक्चर है उसमें ये दिया गया है कि यात्री जो है उसके हाथ में एक किताब है और वो किताब क्या है? बाइबल, परमेश्वर का वचन। और यदि आप ध्यान से देखेंगे तो उसके पीठ में गठरी लगी हुई है, वो बोझ से दबा हुआ है और वो बोझ क्या है? उसके जीवन का पाप। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हाथ में किताब है, मतलब एक प्रकार का इंस्ट्रक्शन, एक प्रकार का मैप, एक, एक प्रकार का जो भी बात उसको सीखना है उस बुक के द्वारा। और फिर वो ये जानना माँगता है कि भाई इस पाप की गठरी को मैं कैसे दूर करूँ, कहाँ ये दूर होगा, मैं इसको ले ले करके थक गया हूँ, है ना। वैसे ही हमारा जीवन है, हम पाप की गठरी ले करके जाते हैं क्योंकि जन्म से हम पापी हैं। बाइबल में तो यही लिखा हुआ है, पाप में मैं माँ के घर में पड़ा। भजन संहिता उसका इक्यावन और तीन पद में हम पढ़ते हैं कि पाप के द्वारा मैं माँ के घर में पड़ा और जन्म से ही मैं क्या हूँ? पापी हूँ। जी हाँ, और हमारे जीवन में एक प्रकार का श्राप है। तो पाप की गठरी मैं अपने पीठ में लेकर के, अपने व्यक्तित्व में लेकर के चल रहा हूँ। अब स्वर्ग जाने के लिए वहाँ तो पाप जा नहीं सकता क्योंकि परमेश्वर तो पवित्र है और हम पापी मनुष्य हैं। रोमियो तीन तेईस में लिखा इस प्रकार से कि सबने पाप किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है। आपने पाप किया, मैंने पाप किया, पूरे मानव जाति ने पाप किया। और हम क्योंकि आदम के वंशज हैं तो आदम पापी था, तो हम जो उसके वंशज हैं हम भी क्या है, पापी हैं। ठीक है। और ये बात हम यहाँ पर देखते हैं कि इस पाप की गठरी ले को लेकर के हम कैसे स्वर्ग तक पहुँच सकते हैं, कोई सवाल ही नहीं उठता। और इससे पहले कि मैं आगे जाऊँ, आपको ये भी बताना माँगता हूँ, ये जो मसीह मुसाफिर है ये पहला भाग है।
और इस पहले भाग में मैं सिर्फ यही बताऊँगा कि किस प्रकार से हम इस पाप की गठरी को निकाल सकते हैं। क्या रास्ता है? कोई रास्ता है? कुछ लोगों के अलग-अलग चीज़ें करते हैं भाई कि यहाँ जाना, वहाँ जाना, दुख उठाना, दुख सहना, अच्छे काम करो। ये सब बातें तो बाइबल में नहीं लिखी है, क्योंकि इन चीज़ों के द्वारा हमारा, हमारे जो पाप हैं वो नहीं धुल सकते हैं। हम कई लोग नहाते हैं, आ, वो सोचते हैं कि यहाँ वहाँ डुबकी लगाने से हमारे पाप धुल जाएँगे। नहीं, ये सब चीज़ें मनुष्य की अपनी सोच विचार है। हमें ये देखना है कि परमेश्वर का वचन एक मुसाफिर के लिए क्या कहता है। और यही बात लिखा हुआ है कि जब हम पाप में हैं तो हम श्रापित हैं। रोमियो उसका आठ अध्याय और बाईस पद में ये बात हम देखते हैं। रोमियो उसका आठ अध्याय और बाईस पद, सुनिए क्या लिखा हुआ, क्योंकि हम जानते हैं कि सारी सृष्टि अब तक मिलकर कराहती है और पीड़ाओं में पड़ी हुई तड़पती रहती है। ये है परमेश्वर का वचन। हमें श्राप लगा है जन्म से लेकर के, ये जन्म से लेकर के है। अब प्रश्न ये उठता है कि कैसे मैं इस पाप की गठरी को दूर करूँ, और उसको जानने के लिए आपको बाइबल में जाना है। जैसे कि ये मुसाफिर जो जिसके हाथ में बाइबल है, वचन है, पवित्र शास्त्र है, तो उसमें उसको सब इंस्ट्रक्शन मिलेगा भी कि कैसे जाना है, क्या आगे क्या खतरा है। बहुत सारी बातें उस इंस्ट्रक्शन बुक में, उस किताब में पाई जाती है जो हम बाइबल कहते हैं। अब वहाँ से मैं आपके लिए कुछ पदों को पढ़ूँगा, और ये जो यात्री है उसी इंस्ट्रक्शन बुक को लेकर के ये पता लगाता है कि यार एक रास्ता तो है, और वो रास्ता है प्रभु यीशु मसीह। प्रभु यीशु मसीह ने एक बार क्या कहा, मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका चौदह अध्याय छह पद। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदह अध्याय और छह पद लिखा हुआ है, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। अच्छा, ये कहाँ पर मिलता है? ये बाइबल में मिलता है, जो कि मुसाफिर अपने हाथ में लेकर के चल रहा है और वो देख रहा है कि भाई ये रास्ता कहाँ पर है, कौन सा रास्ता है, है ना। तो उद्धार पाने का या पाप से छुटकारा पाने का जो उसके पीठ में है, ये कैसे उसको छुटकारा पाए? तो यहाँ लिखा हुआ मार्ग में हूँ, मतलब अब प्रभु यीशु मसीह के मार्ग में आपको और मुझको चलना है। यदि आपने अभी तक प्रभु यीशु मसीह का मार्ग नहीं जाना, तो ये मैं बताना माँगता हूँ कि वहाँ पर इंस्ट्रक्शन बुक में जो लिखा हुआ है, उस बाइबल में, वचन में, कि यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है।
अच्छा, और आगे हम बढ़ते हैं। आ, जो प्रभु यीशु मसीह ने एक बार बहुत सारी बातें कही, लेकिन एक बार जो यहाँ पर लिखा हुआ है मैं पढ़ना माँगता हूँ। मत्ती उसका सातवां अध्याय, ये भी बाइबल में ही मिलता है। तो हर चीज जो हम सीखना मांगते हैं, जानना मांगते हैं कि भाई ये पाप की गठरी को मैं कैसे निकाल फेंकूं ताकि मैं परमेश्वर के राज्य में प्रवेश कर सकूँ, तो मत्ती उसका सातवां अध्याय और तेरह पद, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सुनिए। प्रभु यीशु मसीह ने कहा, सकरे फाटक से प्रवेश करो, क्योंकि चौड़ा है वह फाटक और सरल है वह मार्ग जो विनाश की ओर ले जाता है, और बहुत सारे लोग हैं जो उससे प्रवेश करते हैं। क्योंकि सकरा है वो मार्ग और फाटक वो कठिन है, वह मार्ग जो जीवन को पहुंचाता है, और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं। अब देखिए यहाँ पर दो मार्गों के बारे में प्रभु यीशु मसीह कहते हैं। पहले तो प्रभु यीशु मसीह ने खुद कहा कि मार्ग, सच्चाई और जीवन मैं ही हूँ। अब लोग क्या करते हैं, यार प्रभु यीशु मसीह को छोड़ो, अपना ही मार्ग सोचो। और वो कौन सा मार्ग लेते हैं? चौड़ा मार्ग। चौड़े मार्ग में तो साहब ढेर सारे हजारों लोग जाते हैं, लाखों लोग जाते हैं वहां, कोई समस्या नहीं, खूब अट्रैक्शन होता है, खूब खिंचाव होता है संसार का, बड़ा इजी होता है। लेकिन वहां पाप की गठरी उतरती नहीं, वहां पाप की गठरी और गहरी होती जाती है और बोझ बढ़ता चला जाता है। और इसीलिए लिखा हुआ है कि चौड़े फाटक से हमें प्रवेश नहीं करना, चौड़े मार्ग से हमें नहीं जाना है। कौन से मार्ग से जाना है? सकरे मार्ग से। और यहाँ सकेत फाटक से हमें प्रवेश करना। वो सकेत फाटक कौन सा है? वही मार्ग जो प्रभु यीशु मसीह है। उसने कहा ना, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ। तो हमें उस मार्ग से जाना। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा जो पाया जाता है, बाइबल में ही पाया जाता है, और उसका प्रेरितों के काम उसका चार अध्याय बारह पद। और किसी के द्वारा उद्धार नहीं। बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई उद्धार यहाँ होगा, उद्धार वहाँ होगा, ये होगा वो, और किसी के द्वारा उद्धार नहीं, क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम दिया ही नहीं गया है जिसके द्वारा हम उद्धार पा सकें, जिसके द्वारा हम इस पाप की गठरी को निकाल सकें। अब प्रश्न ये उठता है, भाई ऐसी क्या चीज प्रभु यीशु मसीह ने कर दी या किया कि वो मार्ग बन गया? मैं बताना माँगता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह ने अपनी जान, अपना जीवन क्रूस पर बलिदान कर दिया। क्यों कर दिया भाई? क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, पाप की मजदूरी तो मौत है, और उसी मौत को प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर बलिदान कर दिया, इसलिए वो मार्ग बन गया।
और कोई दूसरा मार्ग नहीं है, और कोई दूसरा चारा नहीं है उस पाप की गठरी को उतारने का या फेंकने का। जब जब तक हम पाप की गठरी से हल्के ना हो जाएँ, हम स्वर्ग के राज में प्रवेश नहीं कर सकते। जी हाँ, कारण वही मैंने शुरू में बताया था आपको कि परमेश्वर पवित्र है, वहाँ तो स्वर्ग में तो पाप का नामो निशान नहीं है। वहाँ तो पवित्र लोग जिनके जिनके शरीर, जिनका व्यक्तित्व, जिनका आत्मा प्रभु यीशु मसीह के द्वारा धुलाया गया हो, वही वहाँ पर जा सकते हैं। और इसीलिए प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, मैं हूँ वो, आप मेरे पास आओ। ठीक है। अच्छा, एक और पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा जो पाया जाता है इफिसियों उसका दूसरा अध्याय और आठ पद। इफिसियों उसका दूसरा अध्याय और आठ पद। क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है, और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है, और न कामों के कारण ऐसा ना हो कि कोई घमंड करे। अब कई लोग क्या सोचते हैं, यार अगर हमें पाप से उद्धार पाना है, इस पाप को निकालना है हमारे व्यक्तित्व से, हमारे जीवन से, अच्छे काम करो। अरे साहब, अच्छे काम कहाँ से आएँगे? जड़ तो पापी है, जड़ में तो डीएनए का जो पाप का जो है डीएनए उसमें लगा हुआ है, तो वो कैसे अच्छा फल लाएगा? बुरा पेड़ अच्छा फल नहीं ला सकता। जी हाँ। अब उदाहरण के लिए यदि आप आम का पेड़ लगाएँगे तो क्या उसमें केले का पेड़ आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा साहब, उसमें आम ही का पेड़ आएगा। क्यों? क्योंकि उसमें आम का डीएनए है, आम का स्वभाव है। ठीक उसी प्रकार से जब हमारा स्वभाव ही पापी है तो अच्छे काम आने का सवाल ही नहीं उठता। तो प्रियो, हम देखते हैं यहाँ पर कि हमारे अच्छे काम और यहाँ जाना वहाँ जाना, वो कर्मों से नहीं, सिर्फ प्रभु यीशु मसीह का वो अनुग्रह है कि आप बस उस पर विश्वास करिए और अनंत जीवन पाइए। अब ये जो व्यक्ति जो मुसाफिर है वो यही करता है, आगे चल करके वो क्या करता है, वो क्रूस को देखता है, और क्रूस को जब वो देखता है तो उसे याद आता है कि हाँ, 2000 वर्ष पूर्व प्रभु यीशु मसीह उसके पाप के लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। तो हमें अब उस पाप की गठरी को दूर करने के लिए क्या करना है? अपने घुटने टेकना है और प्रभु परमेश्वर से माफी मांगनी है, अपने, अपने पापों से पश्चाताप करना है, अपने गुनाहों को मानना है, फिर यीशु मसीह पर विश्वास करना है कि यह प्रभु तू मेरे लिए क्रूस पर बलिदान हुआ। आज मैं तुझको अपना जीवन, अपना व्यक्तित्व, अपना सब कुछ तेरे हाथ में सौंपता हूँ, सौंपती हूँ। ये यात्री जब ऐसी प्रार्थना करता है तब हम उसे कह सकते हैं वो मसीही मुसाफिर हो जाता है या मसीही यात्री बन जाता है। क्यों? क्योंकि अब वो मसीह के पास आ गया, यीशु मसीह के पास आ गया। जी हाँ, तो ये बात आप जरूर ध्यान में रखिए मेरे प्रियो। जैसा कि मैंने कहा कि ये पहला एपिसोड है मसीही मुसाफिर का। आप इसके बाद जो दूसरा एपिसोड आएगा, दूसरा भाग जो आएगा, उसको भी आप सुनिए कि किस प्रकार से ये मसीह मुसाफिर आगे चलते हुए मसीह जीवन में किस प्रकार की तकलीफ, मुसीबत का सामना करता है और क्या करता है ताकि वो सुरक्षित रूप से स्वर्ग में पहुँच जाए। आप और मैं सिर्फ ऐसे ही मुसाफिर हैं। सो, मेरा ये कहने का तात्पर्य ये है, मैं सारांश में ये बताना माँगता हूँ कि आज हमने देखा कि हम लोग मुसाफिर के समान हैं, यात्री के समान हैं, ठीक है, हम परदेशी हैं और हम उस स्वदेश की खोज कर रहे हैं। स्वदेश क्या है? स्वर्ग, जहाँ परमेश्वर रहता है। लेकिन समस्या यह है कि स्वर्ग तो पवित्र स्थान है, परमेश्वर पवित्र है, हम वहाँ ऐसे नहीं आ सकते अपनी पाप की गठरी को लेकर के। हमें इस पाप की गठरी को निकालना है। कैसे निकालना है? बाइबल को पढ़ करके ये पता लगाना है कि यीशु मसीह ही उद्धार करता है, यीशु मसीह ही हमारे पापों को दूर करता है। तो जब हम वो बाइबल के अनुसार जब चलते हैं और प्रभु के पास आते हैं, पश्चाताप करते हैं, तो वो पाप की गठरी क्या हो जाती है? दूर खाई में जाकर के फिग जाती है, फिर कभी दिखाई नहीं देगी वो गठरी, पाप की गठरी, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह के लहू से, प्रभु यीशु मसीह के बलिदान से वो पाप हमारे क्षमा हो जाते हैं। अब हमारा विवेक जो है स्वच्छ हो जाता है, अच्छा हो जाता है, पवित्र हो जाता है। अब हम परमेश्वर को अपने जीवन में लेते हैं और परमेश्वर हमें ग्रहण करता है एक बेटे के रूप में, एक बेटी के रूप में, और हम आगे अपने मसीह जीवन में बढ़ते चले जाते हैं। इस प्रकार से हम इस पाप को निकाल देते हैं। अब वो सिर्फ मुसाफिर नहीं है, अब वो मसीही मुसाफिर हो गया, अब वो मसीही यात्री हो गया। आप दूसरा एपिसोड जरूर सुनिए ताकि पूरा टोटल हम इसको, टोटल पिक्चर में हम इसको देख सकेंगे। धन्यवाद।